हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, मार्केट में आज साइडवेज रहा, हालाँकि निफ्टी फिफ्टी में एक अपॉर्चुनिटी मिली और मोमेंटम भी मिला, लेकिन bank nifty और फिन निफ्टी में वो मोमेंटम्स नहीं मिले। आइए इसे थोड़ा सा डिटेल में समझते हैं कि किस तरीके से मार्केट ने आपको ट्रैप किया है। bank nifty में आपको दो बार मार्केट ट्रैप करते हुए दिखाई दिया। मैं इसे डिटेल में लॉजिक में एक्सप्लेन करूँगा कि यहाँ पे मार्केट ने, जैसे कि अगर आप देखेंगे, ये अगर आप आज के दिन पे फोकस करेंगे, यहाँ पे मार्केट ने नीचे की तरफ ब्रेकडाउन देने की कोशिश की है, लेकिन फिर ट्रैप करके ऊपर ले गया। फिर यहाँ पे ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट देने की कोशिश करी है, फिर ट्रैप करके नीचे ले आया। हालाँकि यहाँ पे आपके लिए प्रीवियस डे हाई काफी इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस था। फिर यहाँ पे मार्केट एक साइडवेज जोन में घूमता रहा, उसके बाद मार्केट ने यहाँ पे ब्रेकआउट देने की कोशिश की है, लेकिन अचानक से रिवर्सल दिखाया। ज्यादा डिटेल में हम इसे जब लॉजिक का एक्सप्लेन करेंगे वहां पे डिस्कशन करेंगे, लेकिन पहले एक बड़े टाइम फ्रेम पे देख लेते हैं क्या ओवरव्यू, क्या स्ट्रक्चर मार्केट का बना हुआ है। वन डे के टाइम फ्रेम पे अगर आप ध्यान से देखेंगे कि कहीं ना कहीं मार्केट में ऊपर की तरफ ही खिंचाव चलता हुआ आपको दिखाई दे रहा है, लेकिन हमारे लिए जरूरी यह है कि मार्केट 49,000 का ब्रेकआउट देने की कोशिश कर रहा है। पिछले दिन भी किया था, आज के दिन भी किया है, लेकिन क्लोजिंग आपको उससे नीचे देखने को मिल रही है। तो अब देखना यह है कि यहां से एक रिवर्सल की पॉइंट बनेगी या फिर मार्केट इसका ब्रेकआउट देके प्राइस ऊपर सस्टेन कर जाएगा। दूसरी चीज यहां पे नोट करने लायक एक बात और है, वो क्या बात है, जो ये ऑल टाइम हाई बना हुआ था, पहले तो मार्केट ने यहाँ पे आपको रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करता हुआ दिखाई दिया, लेकिन फिर यहाँ पे मार्केट ने इसका ब्रेकआउट देके इस पे सपोर्ट लेता हुआ आपका मार्केट यहाँ पे साफ-साफ दिखाई दे रहा है। तो इस चीज का भी आपको थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान रखना है कि मार्केट कहीं ना कहीं इस वाले जोन पे सपोर्ट ले रहा है, यानी कि अगर इसका ब्रेकडाउन देके नीचे आ गया तो पॉसिबिलिटी ज्यादा बन जाएगी कि मार्केट में कुछ नेगेटिव मोमेंटम देखने को मिल जाए। ज्यादा डिटेल में हम इसका डिस्कशन करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक जानकारी दे दूं। काफी अगर आप ध्यान देंगे, काफी लोग मुझे ये कहते थे कि काम करने का मन नहीं करता, या दिन भर अगर आपको आलस महसूस होता है, कुछ काम नहीं होता, फिर भी पूरा दिन अगर आपको बिजी नजर आता है, माइंड में एक तरह का स्ट्रेस बना रहता है जिसके कारण आपकी प्रोडक्टिविटी गिर रही है, या किस कारण आपका समय बर्बाद हो रहा है आपको पता नहीं है, काम को छोड़कर अगर आपको भागने का मन करता है, या मन में आपके सवाल घूमते रहते हैं कि टाइम मैनेजमेंट कैसे करें जिसके कारण प्रोडक्टिविटी बढ़े और आपकी इनकम भी बढ़े। अमीर लोग टाइम मैनेजमेंट के बारे में ऐसा क्या जानते हैं जो आप नहीं जानते, कैसे पता करें कि हमारे लिए कौन सा काम जरूरी है और कौन सा काम जरूरी नहीं है, ऐसे बहुत सारे सवाल हैं। मैंने आज ही आपके लिए एक नया ट्रेनिंग प्रोग्राम लॉन्च किया है, कोर्स लॉन्च किया है, जिसमें time management tips to boost your productivity समझाई गई है। इसकी कॉस्ट जो है वो काफी कम रखी गई है, जिससे कि आपका एक बर्गर या एक टी शर्ट से भी कम है। क्या मैं आपको यहाँ पे समझाना चाहता हूं कि आपके टाइम की कितनी वैल्यू है। इसमें मैंने आपको सिक्स चैप्टर प्रोवाइड किए हैं, जिसमें आपको पूरा डिटेल में समझाया गया है कि जैसे कि आपको थ्रू आउट द डे क्या करना है, कौन सा काम आपके लिए जरूरी होता है, एक मैट्रिक्स से आपको समझाया गया है, आपके एनर्जी लेवल कौन से और आपको उन्हें किस तरीके से उन्हें पे काम करना चाहिए, आपको पूरे दिन क्या-क्या काम करना चाहिए, किस तरीके से आपको उसे मैनेज करना चाहिए, टाइम इज मनी, इस चीज के बारे में समझाया है और बड़े गोल कैसे अचीव करें, ये भी मैंने आपको यहाँ पे सारी चीजें समझाई हुई है। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा। इस, इसे फिलहाल कम प्राइस पे रखा गया है, तो अभी जो नया लॉन्च किया गया है, आप जाके अगर आपको भी समस्या है, आप नहीं जानते कि आपको अपना टाइम किस तरीके से मैनेज करना है, तो आप जाके इसे देख सकते हैं और मुझे अपने फीडबैक जरूर दीजिएगा, कमेंट करके जरूर बताइएगा और वहां पे कोर्स में भी दीजिएगा कि आपको ये कैसा लग रहा है। क्योंकि यहाँ पे काफी लोगों की समस्या आ रही थी जब भी हम ट्रेनिंग प्रोग्राम करते थे या मिलते थे कि एक तरह का पूरे दिन उनके माइंड में स्ट्रेस बना रहता था। तो मैंने सोचा इसलिए ये उस चीज को कम करने के लिए या वे बाहर वहां से बाहर निकल सके उनके लिए एक चीज प्रोवाइड की जाए। आइए फिलहाल हम वापस आते हैं। वापस हम क्या डिस्कशन कर रहे थे, अगर मार्केट धीरे धीरे खिंच के इसी तरह बढ़ता रहा, एक तो 49,000 हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेगा कि मार्केट को इसका ब्रेकआउट देना पड़ेगा। दूसरा, ये वाली जो रेजिस्टेंस लाइन है, इस रेजिस्टेंस लाइन पे आपको फोकस रखना पड़ेगा, क्योंकि ध्यान ये रखना कि इस पॉइंट से जब भी ऑल टाइम हाई लगा था, एक करेक्शन देखने को मिला था, एक रिवर्सल देखने को मिला था और मार्केट में काफी बेहतरीन एक रिवर्सल आया था। तो यहाँ पे आपको ध्यान ये रखना है कि 49,000 पे किस तरीके से मार्केट रिएक्ट करता है और इस वाली ट्रेंड लाइन पे किस तरीके से रिएक्ट करता है। एक बात और ध्यान रखना, अगर मार्केट 49,000 से नीचे चलना शुरू हो गया, नेगेटिव कैंडल चलनी शुरू होगी, तो इसका मतलब ये मत समझना कि रिवर्सल आ गया। आपको ध्यान ये रखना पड़ेगा कि मार्केट 48,500 से नीचे प्राइस सस्टेन कर रहा है कि नहीं। अगर उससे नीचे प्राइस सस्टेन करना शुरू कर दिया तो पॉसिबिलिटी बढ़ जाएगी कि मार्केट में आपको एक नेगेटिव मोमेंटम देखने को मिल सकता है। आइए अब इस चीज को थोड़ा सा और डिटेल में समझते हैं। मैं आपको वन आवर के टाइम फ्रेम पे लेके चलता हूं। वन आवर के टाइम फ्रेम पे भी हमने एक चैनल का डिस्कशन किया था जिसमें मार्केट आपको घूमता हुआ दिखाई दे रहा था। ध्यान से अगर आप नोटिस करेंगे तो मार्केट कहीं ना कहीं ऊपर की तरफ ही खिंचता हुआ दिखाई दे रहा है। तो आपको ध्यान ये भी रख के चलना है, एक तो वन डे के टाइम फ्रेम पे आपके लिए ऊपर की तरफ ट्रेंड लाइन होगी, एक आपके लिए वन आवर के टाइम फ्रेम पे भी ट्रेंड लाइन है, दोनों काफी नजदीक है। जो आप वन डे के टाइम फ्रेम वाली ट्रेंड लाइन देखोगे वो भी काफी नजदीक है। तो यहाँ पे आपके लिए दो दो रुकावटें बन जाएगी। तो इसलिए यहाँ पे थोड़ा सा पॉजिटिव साइड जाते समय एक ध्यान आपको रखना पड़ेगा। क्यों रखना पड़ेगा? क्योंकि मार्केट पॉजिटिव साइड चलता काफी धीरे धीरे, लेकिन जब नेगेटिव साइड चलने की बारी आती है कई बार वो एक ही कैंडल में सारी चीजें कवर कर देता है। तो इस चीज का भी आप ध्यान रखेंगे। दूसरा यहाँ पे क्या ध्यान रखेंगे कि भाई एक तो आपके लिए हो ही गया forty eight, forty eight thousand five hundred का, अगर इसका ब्रेकडाउन मिलता है तो जो ये ट्रेंड लाइन आपको दिखाई दे रही है जिसपे मार्केट सपोर्ट की तरह आपको एक्ट करता हुआ दिखाई दे रहा है, नीचे आते समय ये आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट बन जाएगी। इस पे भी आप उतनी ही बारीकी से नजर रखेंगे। दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करना और नए हो सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना। आइए अब 5 मिनट के टाइम फ्रेम पे लॉजिक को समझते हैं कि आज की ट्रेड के पीछे क्या लॉजिक हो सकते हैं। भाई जैसे मैंने आपको बताया, बड़ी ग्रीन कैंडल, बड़ी रेड कैंडल, बड़ी गैप अप ओपनिंग, बड़ी गैप डाउन ओपनिंग और इसके साथ साथ साइडवेज मार्केट से दूर रहो। यहाँ पे आपको क्या देखने को मिल रहा है, एक काफी बड़ी आपको यहाँ पे एक रेड कैंडल देखने को मिल रही है। साथ के साथ ध्यान दो, ये प्रीवियस डे क्लोजिंग का ब्रेकडाउन भी दे रही है। इसके बाद आपको एक फॉलोअर कैंडल भी ये दे रही है कि मार्केट ने आपको एक मोमेंटम देते हुए यहाँ पे दिखा दिया है नीचे। लेकिन एक तो नीचे यहाँ पे मार्केट ने एक रेंज क्रिएट कर रखी थी कि अगर मार्केट इसके नीचे क्लोजिंग देता तब आप नेगेटिव साइड कुछ प्लान कर सकते थे, या फिर मैं आपको क्या कहता हूं कि अगर बड़ी रेड कैंडल आपको देखने को मिल रही है तो बेहतर है इस ट्रेन को रुकने दो, चलती ट्रेन में सीधे मत घुसो, या तो इसे कुछ रिट्रेसमेंट लेके, जैसे यहाँ पे रिट्रेसमेंट लेने आई थी इस जोन पे अगर रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करके रिवर्सल दिखा देती तो आपको कॉन्फिडेंस आ जाता, नेगेटिव साइड जाने के लिए पॉसिबिलिटी और बढ़ जाती। दूसरी चीज यहाँ पे एक चीज और नोटिस करो, जैसे ही मार्केट ने रिकवरी लेना शुरू करी इसका मतलब ये भी बिल्कुल नहीं होता कि आप सीधे यहाँ पे इसमें घुस जाए। इसमें अपॉर्चुनिटी आपके लिए यहाँ पे बनी ट्रेडिंग डे हाई का, जब मार्केट ने बार बार ब्रेकआउट देने की कोशिश की लेकिन दे नहीं पाया, और मार्केट ने अगर आप नोटिस करेंगे एक मोमेंटम फ्लक्चुएशन बहुत आ रहे थे, ऊपर से भी आपको सेलिंग देखने को मिल रही थी, नीचे से भी आपको बाइंग देखने को मिल रही थी, और जो लोग जल्दबाजी में ट्रेड करते हैं वो जरूर ट्रैप हुए होंगे। इसलिए मैं आपको हमेशा कहता हूं कि कैंडल की प्रॉपर क्लोजिंग का इंतजार करो। मान के चलो मार्केट इसका ब्रेकआउट दे रहा है तो इसे आप एक ब्रेकआउट मानेंगे, लेकिन अगर मार्केट ऊपर जा रहा है इस तरीके से क्लोजिंग दे रहा है तो आपको ये ब्रेकआउट नहीं मिल रहा है। अगर आप ध्यान से देखेंगे ट्रेडिंग डे हाई का आपको ब्रेकआउट नहीं मिला, जैसे ही कैंडल ऊपर जाती थी नया ट्रेडिंग डे हाई आपके लिए ये बन गया, इससे ऊपर कैंडल गई नया ट्रेडिंग डे हाई आपके लिए बन गया, लेकिन ऊपर से बार बार हमें रिजेक्शन देखने को मिल रहे हैं। तो इसलिए अगर किसी ने यहाँ पे बाइंग करने की कोशिश की होगी तो वो बुरी तरीके से ट्रैप हुआ होगा, मार्केट ने उसे सीधा सीधा एक रिवर्सल पॉइंट यहाँ पे बनाने की बना के दिया है। ये चीज आपको समझ में आ गई, क्लियर होगी, कोई भी कंफ्यूजन नहीं है ना। अब यहाँ पे और भी जगह है जहाँ पे मार्केट ने आपको ट्रैप करने की कोशिश की है, अब उस वाली सिचुएशन को भी थोड़ा सा ध्यान से समझो, जिससे कि आपको यहाँ पे भी थोड़ी सी क्लियरिटी निकलती हुई मार्केट में नजर आएगी।
आइए अब इसे भी थोड़ा सा समझ लेते हैं। जैसे मार्केट ने यहाँ पे एक चैनल का फॉर्मेशन किया, अब खुद सोचो कि भाई या तो मार्केट इससे ऊपर निकले, यहाँ पे दो चीजें हो गई आपके लिए, एक तो ट्रेडिंग डे हाई बन गया और आपका प्रीवियस डे हाई भी यहीं पे है। दूसरी चीज और नोट करो, यहाँ से हमें एक बड़ा रिवर्सल भी मार्केट में देखने को मिला है, ये भी चीज आप नोट कर पा रहे हैं। तो बेहतर क्या है, जब तक इससे ऊपर नहीं निकलता पॉजिटिव साइड कुछ प्लान नहीं करना। दूसरी चीज, जब तक ये वाला जोन मार्केट ने क्रिएट कर दिया, भाई पहले गया एक रिट्रेसमेंट लेके सपोर्ट बनाया, फिर वापस आया, फिर से इसी जोन में सपोर्ट लिया, तो जब तक इससे नीचे नहीं निकलता नेगेटिव साइड प्लान नहीं करना है। नेगेटिव साइड भी कुछ ज्यादा बड़ा प्लान नहीं करना है, क्योंकि एक तो ट्रेडिंग डे लो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाएगा और इसी जोन में आपका प्रीवियस डे क्लोजिंग भी है, इसका ब्रेकडाउन मिलता है तो आपके लिए प्रीवियस डे लो काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट हो सकता था। अब यहाँ पे भी आप देखेंगे मार्केट ने ब्रेकआउट तो दिया है लेकिन कोई खास बड़ा मोमेंटम नहीं दिया, उसके बाद एक साइडवेज मोमेंटम देके काफी शार्प रिवर्सल मार्केट में देखने को मिला है। तो यहाँ पे भी मार्केट ने आपको सीधे सीधे ट्रैप किया है। कई बार ऐसे दिन आते हैं जहाँ मोमेंटम बिल्कुल भी नहीं मिलता, इसलिए सबसे ज्यादा बेहतर क्या होता है ऐसी सिचुएशन से बनने, बचने के लिए आप एक्सपायरी में ट्रेड न करके नेक्स्ट वीक की एक्सपायरी में ट्रेड करेंगे तो वो ज्यादा बेहतर रहेगा, उससे आपको कैपिटल भी सुरक्षित रहेगा और आपको रिजल्ट भी उसी हिसाब से मिल जाएँगे। समझ में आ गई यहाँ पे सारी चीजें। आइए अब हम एक छोटे टाइम फ्रेम पे आते हैं, 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे आते हैं और यहाँ पे चीजें समझने की कोशिश करते हैं कि मार्केट में चल क्या रहा है। अब पहले तो इंपॉर्टेंट चीजें मार्क करते हैं। ये क्या हो गया आपके लिए, प्रीवियस डे क्लोजिंग हो गया। ये क्या हो गया आपके लिए, प्रीवियस डे हाई हो गया। यहीं पे आपके लिए क्या हो गया, 49,000 का आपके लिए एक इंपॉर्टेंट राउंड लेवल हो गया। फिर ये देखो ये क्या हो गया आपके लिए, प्रीवियस डे लो हो गया। साथ के साथ ये वाले जोन भी आपको दिखाई दे रहे हैं जिन पे मार्केट ने नाइन्थ को भी सपोर्ट रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया था और टेंथ को तो एक रेंज ही लगभग लगभग पूरा दिन ही इस रेंज में टाइम स्पेंड किया है। तो पहला सवाल यहाँ पे जो खड़ा हो जाता है कि अगर मार्केट फिर से इसी रेंज में घूमने की कोशिश करता है तो आपको ट्रेड नहीं करनी है, मार्केट से दूर रहना है, क्योंकि मार्केट साइडवेज जाने की कोशिश करेगा और आपके प्रीमियम को गलाने की कोशिश करेगा। यहाँ तक चीजें आपको समझ में आ गई। दूसरी चीज आपको ध्यान क्या रखनी है, यहाँ पे आपको ध्यान ये रखना है कि अगर मार्केट फ्लैट ओपन होकर पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है तो एक बात नोट करना कि कभी मार्केट इस जोन से ऊपर निकलने लग जाए, आप ये सोचो कि भाई इसने नाइन्थ के डे हाई का भी ब्रेकआउट दे दिया और टेंथ का जो ये जोन जहाँ पे रेजिस्टेंस की तरह करा इसका भी ब्रेकआउट दे दिया, तो ध्यान ये रखना ऊपर 49,000 का भी एक इंपॉर्टेंट लेवल है और प्रीवियस डे हाई भी है। यानी कि इस जोन से अगर ऊपर भी जाए तब भी आपको प्रीवियस डे हाई का जब तक ब्रेकआउट नहीं मिलता आपको प्लानिंग नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अगर इसका ब्रेकआउट मिला तो आपके लिए सेटअप भी बन जाएगा प्रीवियस डे हाई के ब्रेकआउट वाला सेटअप। इस बीच अगर आप स्कैल्पिंग करना चाहते हैं तो स्कैल्पिंग की इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी नहीं है, लेकिन अगर आप स्कैल्पिंग नहीं जानते कि कैसे की जाती है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे स्कैल्पिंग के लिए भी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड गई है। वहीं पे अगर मार्केट फ्लैट ओपन होकर आपको नेगेटिव मोमेंटम दिखाता है तो दोस्त ध्यान रखना इंपॉर्टेंट सपोर्ट ये रहेगा, काफी इंपॉर्टेंट। जब तक इसका ब्रेकडाउन नहीं मिलता नेगेटिव साइड कुछ प्लान नहीं करना। अगर इसका ब्रेकडाउन मिल गया तो प्रीवियस डे लो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहने वाला है। इसका ब्रेकडाउन मिल गया तो नाइन्थ का डे लो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहने की पॉसिबिलिटीज है। वहीं पे अगर मार्केट आपको गैप अप ओपनिंग देता है, दोस्तों गैप अप ओपनिंग का डिस्कशन करने से पहले मैं आपको बता दूं, आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है, ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है। ये जस्ट एजुकेशनल पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। अगर मार्केट आपको गैप अप ओपनिंग देता है तो आप सिर्फ इस जोन पे फोकस रखेंगे प्रीवियस डे हाई पे। अगर प्रीवियस डे हाई और इस बीच प्रीवियस डे क्लोजिंग के बीच कहीं भी गैप अप ओपनिंग मिलती है तो कुछ भी मत करना, क्योंकि यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट चीज है 49,000 का राउंड लेवल। तो यहाँ पे मल्टीपल आपके लिए सपोर्ट रेजिस्टेंस हो जाएंगे, क्योंकि हम जानते हैं अगर रेजिस्टेंस है ब्रेकआउट मिलेगा तो उसके सपोर्ट की तरह एक्ट करने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाएगी, या फिर सपोर्ट है उसका ब्रेकडाउन मिलेगा तो उसकी रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाएगी। तो इस बीच शांति से बैठे रहना, मार्केट को ऑब्जर्व करना, या तो वो प्रीवियस डे हाई को निकाले तो प्रीवियस डे हाई के ब्रेकआउट वाला सेटअप बन जाएगा, या फिर अगर मार्केट यहाँ पे प्रीवियस डे क्लोजिंग को निकालता है तो आप इस वाले जोन पे फोकस रखेंगे, इसे नीचे निकलने देना तो प्रीवियस डे लो पे आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज हो सकती है। वहीं पे अगर मार्केट आपको गैप डाउन ओपनिंग देता है तो आपको ध्यान रखना है इस वाले सपोर्ट जोन पे। अगर इस वाले सपोर्ट जोन पे मार्केट गैप डाउन ओपन होकर ब्रेकडाउन दे देता है तो प्रीवियस डे लो काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट नीचे है। लेकिन अगर मार्केट यहां से ऊपर चलने लग जाता है तो ध्यान ये रखना, ऊपर की तरफ इतना बड़ा मोमेंटम देखो मिलने को मिल सकता है, लेकिन खुद सोचो ये प्रीवियस डे क्लोजिंग का रेजिस्टेंस, फिर ये रेजिस्टेंस, फिर 49,000 का रेजिस्टेंस, फिर आपके लिए प्रीवियस डे हाई का रेजिस्टेंस, तो ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस आपके लिए काफी नजदीक है और चार चार रेजिस्टेंस बैठे हुए हैं। तो बेहतर ये है कि मार्केट को कभी यहाँ पे साइडवेज ले जाए। भाई देने को कई बार ऐसी भी सिचुएशन हमने देखी है कि मार्केट एक ही कैंडल में सारों को ब्रेकआउट दे देता है, पर अगर एक कैंडल में देने की कोशिश करेगा तो वो बड़ी कैंडल बन जाएगी, तो उसके रिट्रेसमेंट का आपको इंतजार करना पड़ेगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। लास्ट में मैं आपको फिर से याद दिलाना चाहता हूं कि अगर आपको भी आपके टाइम को मैनेज करने में प्रॉब्लम आ रही है या अपने काम को मैनेज करने में प्रॉब्लम आ रही है तो ये आपकी काफी मदद कर सकता है। इसमें मैंने 6 चैप्टर का डिस्कशन किया है, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा। आप भी अपनी प्रोडक्टिविटी को बूस्ट कर सकते हैं, टाइम मैनेजमेंट को प्रॉपर तरीके से समझ सके, आपके समय की कीमत क्या है उस कीमत को अच्छे तरीके से जान करके मैंने सारी चीजें इसमें आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। उम्मीद है बाकी कोर्स की तरह आपको ये कोर्स भी काफी पसंद आने वाला है। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.